आगामी कार्यक्रम प्रायोजित किया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।
कहने में खतरा है, पर मैं कहूँगी मुझे टीवी पर देखने की बजाय परमेश्वर के साथ टाइम बिताएँ। मेरा मतलब है, अगर आपकी पसंद मुझे या परमेश्वर में से किसी एक को चुनना है तो आप परमेश्वर को चुनें। मैं वास्तव में विश्वास करती हूँ कि परमेश्वर चाहते हैं कि मैं आपको बताऊँ। मैं आपको बता सकती हूँ कि हमें उनकी जरूरत है। लोगों से हमें वो नहीं मिल सकता जो हमें परमेश्वर से मिलेगा। हमें कहाँ से शक्ति मिलती है हर समय सही चीज करने की? ये हमें परमेश्वर के वचन से मिलती है। आपको वास्तव में ये बताती हूँ कि अगर आपको परमेश्वर के वचन का अध्ययन करने की इच्छा नहीं है तो शायद आप हमेशा के लिए बेबी क्रिश्चियन ही रहेंगे। अब परमेश्वर बच्चों से प्रेम करते हैं और मैं नहीं सोचती कि हमारी मुक्ति हम क्या करते हैं उस पर आधारित है। मुझे लगता है ये परमेश्वर की तरफ से मुफ्त उपहार है, लेकिन मुझे लगता है कि हम बहुत सी सुविधाएँ गंवा देते हैं। हम यहाँ धरती पर बहुत सी शक्ति और अधिकार छोड़ देते हैं परमेश्वर के साथ न चलने की इच्छा न होने से। आज आप में से एक सवाल किसी को पूछना चाहूंगी, क्या आपने मसीह को अपने मुक्तिदाता के रूप में स्वीकार किया है लेकिन अभी तक उन्हें अपना प्रभु नहीं बनाया? मैं हमेशा कहती हूँ कि 1976 में जब मैं परमेश्वर के साथ अपने संबंध के प्रति गंभीर थी, मेरा पुनर्जन्म हुआ था जब मैं 9 साल की थी। तो मैं बचाई गई थी, लेकिन मैं कुछ नहीं जानती थी। और अगर आप कुछ नहीं जानते हैं तो आपके पास कोई दिशा नहीं है, आप नहीं जानते कि क्या करें। और जब 1976 में परमेश्वर ने मेरे जीवन को छुआ, उन्होंने मेरे अंदर एक आत्मिक प्रौढ़ता का प्रोजेक्ट शुरू किया जो बहुत ही कठिन था, लेकिन बिल्कुल इसके लायक। मैंने परमेश्वर को अद्भुत चीजें करते देखा है मेरे अंदर और मेरे द्वारा, क्योंकि मैं उन्हें मेरे जीवन में काम करने देती हूँ। और मुझे लगता है ये मेरा काम है कि न केवल लोगों को मसीह के पास आते देखूं, लेकिन विश्वास की मदद करूं प्रौढ़ होने और बढ़ने में, ताकि वे उससे प्राप्त कर सकें। मैं चाहती हूँ कि आप वो जीवन पाएं जिसे आपको देने के लिए यीशु मरे। मैं नहीं चाहती कि आप केवल इसके बारे में सुने या गीत गाएं, आप आगे बढ़ें। मैं चाहती हूँ आप इसे पाएं। मैं चाहती हूँ आप धार्मिकता, शांति, आनंद पाएं। मैं चाहती हूँ आपकी ज़रूरतें पूरी हों और मुझे लगता है कि आप भी यही चाहते हैं। भजन संहिता 1:1-3, क्या ही धन्य है, प्रसन्न, भाग्यशाली, संपन्न और गहरा है वो पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता। तो आप में से कुछ इससे पहले कि आप कोई तरक्की करें, आपको कुछ नए दोस्त बनाने चाहिए।
<laughs> अभी तो हमने पहला वाक्य ही देखा है और हम पहले से ही एक बहुत बड़ा निर्णय लेने लगे हैं। मैं उनकी भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाना चाहती। सुनिए, मुझे नहीं लगता हमें सब पापियों से छिपना चाहिए। यहाँ मैं क्या कर रही हूँ जब तक आप उन्हें प्रभावित कर सकते हैं और वे <laughs> आपको संक्रमित करते हैं तो इसके लिए जाइए, लेकिन अगर वे आपकी प्रवृत्ति को बदल रहे हैं, आपको कुछ सकारात्मक लोगों के साथ होने की जरूरत है। उन लोगों के साथ रहिए, अपनी मुश्किलों को फोकस मत करिए। कुछ ड्रीमर्स के साथ जाइए, कुछ लक्ष्य अनमुखी लोगों के साथ, कुछ लोग जो आप पर भरोसा रखते, कुछ लोग जो आपसे प्रेम करते हैं, आपके साथ घर पर आपके साथ कुछ लोग हैं। उम्मीद है आपके साथ ये ना हो, लेकिन मेरे साथ ये हुआ था और मैं इसके लिए बेहतर हूँ, क्योंकि आप देखिए मुझे लगता है कि वो मेरे दोस्त थे, लेकिन <laughs> मुझे पता चला वास्तव में ये बहुत मुश्किल था। वास्तव में आखिरकार वो नहीं थे और इसलिए परमेश्वर को एक तरह से मुझसे कुछ चीज़ों को छीन लेना पड़ा। मैं उन चीज़ों को छोड़ने के लिए तैयार नहीं थी, तो उन्होंने उन्हें ले लिया और आपके साथ भी ऐसा करने में उन्हें खुशी होगी। अगर आप बस उन्हें आज अपने मुंह से ये कह के एक निमंत्रण दे, परमेश्वर आप जो चाहते हैं मेरे जीवन के साथ करें, लेकिन ये मत कहो अगर आपको इससे मतलब नहीं है, क्योंकि एक बार आपने कह दिया तो आप इसे वापस नहीं ले सकते। यहाँ प्रार्थना करने का मेरा तरीका है, परमेश्वर मैं चाहता हूँ कि आप मेरे जीवन में जो आप चाहते हैं वो करें, और अगर आपको मुझे ऑल्टर से बांधना भी पड़े तो आप बांध दें। मैं वो होना चाहता हूँ जो आप चाहते हैं कि मैं हूँ, तो काम पर जाओ और बाद में अगर मैं शिकायत करता और आपसे भीख मांगू कि पीछे हटो, मेरी मत सुनो। आइए भी, आप भी इसी बात को स्वीकार कर सकते हैं। आइए भी, आमीन। ये एक औरत जैसा है जिसे एक बच्चा चाहिए और वो गर्भवती होती है और जब वो डिलीवरी शुरू करती है वो अपने पति से नफरत करती है। कमरे से बाहर चले जाओ, तुमने मेरे साथ ये क्या किया है, ब्ला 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 ब्ला, मैं दोबारा ये नहीं करूंगी। और फिर छह महीने के बाद वो फिर से गर्भवती होती है, मेरा प्यारा बच्चा, मेरा प्यारा बच्चा। तो इसी तरह से परमेश्वर के साथ एक बार आपने उन्हें अपनी आत्मा में बीज बोने की अनुमति दे दी और आपके जीवन में काम करना शुरू कर दिया, आपको बच्चा होने वाला है, आपको बेबी इशू होने वाला है, बेबी इशू, आपको बेबी इशू होने वाला है। <laughs> बहुत ही प्यारा बच्चा, वहां कुछ प्रेम, आनंद, शांति, सहनशीलता, अच्छाई होगी, सब कुछ बेहतर होगा। आप जानते हैं।
बाइबल कहती है कि इसको पूरे आनंद की बात समझो, ये जानकर कि तुम्हारे विश्वास के परखे जाने से धीरज उत्पन्न होता है। खैर, क्या आप जानते हैं, इसने मेरे अंदर से बहुत सी चीजों को बाहर कर दिया। पहले हम कभी धीरज पर आते। ओह मैं मैंने मुश्किलों में अच्छा व्यवहार नहीं किया। मैं अकाल में एक घंटे तक भी नहीं रहा, एक साल तो जाने दो। मुझे लगता है आज मेरे पास करीब पैंतीस वचन है और मैं नंबर दो पर हूं, तो हम मुश्किल में है। धन्य है, प्रसन्न, भाग्यशाली, संपन्न और वो पुरुष जो दुष्टों की मुक्ति, उनकी सलाह, उनकी योजनाएँ और उद्देश्य पर नहीं चलता और न पापियों के मार्ग पे खड़ा होता है और न ठट्ठा करने वालों की मंडली में बैठता है, परंतु वो तो यहोवा की व्यवस्था पर से प्रसन्न रहता और उसकी व्यवस्था पर रात दिन ध्यान धरता रहता है, और जब वो कर लेता है वो उस वृक्ष के समान है जो बहती नालियों के किनारे लगाया गया है और अपनी ऋतु में फलता है और जिसके पत्ते कभी मुरझाते नहीं। इसलिए जो कुछ वो पुरुष करे वो सफल होता है। मैं एक बार फिर से इसे पढ़ना चाहूंगी। वो उस वृक्ष के समान है जो बहती नालियों के किनारे लगाया गया है और अपनी ऋतु में फलता है और जिसके पत्ते कभी मुरझाते नहीं। इसलिए जो कुछ वो पुरुष करे वो सफल होता है। जो कुछ भी वो पुरुष करे सफल होता है, सफल ही होता है। प्लीज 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 परमेश्वर के वचन को अध्ययन करने के लिए अपने जीवन में समय अलग रखें। बस ये मत सोचे कि मेरे टीवी प्रोग्राम देखना काफी है, सोचे कि रविवार सुबह उपदेश सुनना काफी है। यह गलत है। परमेश्वर का अनादर होता है जब हम उन्हें नजरअंदाज करते हैं, दूसरों के पास भागते हैं। और सबसे अच्छी चीजें जो आप कर सकते हैं, <laughs> आप जो सुनते हैं उनके नोट लें, फिर आप घर जाकर अपनी बाइबल खोलें, उसमें उन वचनों को देखें और परमेश्वर से रहस्य उद्घाटन के लिए कहें। आप एक डिक्शनरी लें, आप अध्ययन करें और वास्तव में उनके मतलब क्या है उन्हें ढूंढें और परमेश्वर से आपको कुछ प्रकट करने के लिए कहें जिससे आपको जैसा परमेश्वर आपसे चाहते हैं वैसा रहने में मदद मिले। हमारे लिए आज इतना कुछ उपलब्ध है, मुझे डर है लोग सोचते हैं कि कोई दूसरा उन्हें वो सब कुछ चम्मच से खिला दे जिसकी उन्हें ज़रूरत है। और आप जानते हैं, शायद मैं ये कहने पर खतरा उठा रही हूँ, बल्कि मैं चाहती हूँ कि आप परमेश्वर के साथ समय बिताएं मुझे टीवी पर देखने के। अगर आपकी पसंद मेरी या परमेश्वर में से है तो कृपा परमेश्वर को चुने। मैंने बल्कि आप से ये पहली बार नहीं कहा है, कई बार कहा है। आपको ना बताऊं जो मैं वास्तव में विश्वास करती हूँ कि परमेश्वर चाहते हैं कि मैं आपको बताऊं, और मैं आपको बता सकती हूँ कि हमें उनकी जरूरत है।
अब मैं इस पर विश्वास करती हूँ। आप जानते हैं, सिखाने का उपहार और पादरी संबंधी उपहार की ज़रूरत है। और हाँ, मुझे यकीन है कि आपको मेरे सिखाने से समझदारी और कुछ रहस्य मिलेंगे, लेकिन फिर भी मैं आपसे चाहती हूँ कि आप मुझे सुने, कुछ नोट्स लें और फिर परमेश्वर के पास जाएं और गहराई में जाएं। समय बस वचन की तरह पर नजर न डालें, जैसे कि एक छोटी सी मधुमक्खी एक फूल से दूसरे फूल पर। काफी देर उस पर रुके और अपना नाक उसमें गड़ा के कुछ ऐसा निकालें जो सचमुच आपकी मदद करेगा। आमीन। और मैं समझती हूँ इस तरह से लोगों के साथ करना कैसा है, क्योंकि ये ऐसा है। खैर, आप जानते हैं हमने किस तरह कल रात व्यस्त होने के बहाने से छुटकारा पाया। खैर, मुझे अध्ययन करना है, लेकिन मेरे पास समय नहीं है, मैं व्यस्त हूँ। अगर आप इतने व्यस्त हैं कि परमेश्वर के साथ समय नहीं बिता सकते, दिन में तीस मिनट आप वहां से शुरू कर सकते हैं। अगर आप इसे संभाल नहीं सकते, मुझे परवाह नहीं, पाँच मिनट से भी शुरू कर सकते हैं। फिर आप इसके इतने आदी हो जाएंगे कि पाँच से दस की हो जाएगी और फिर दस से पंद्रह की हो जाएगी समय अवधि, और फिर आपको एक घंटे की ज़रूरत होगी और फिर कुछ घंटे और फिर आज इसके बिना नहीं रह पाएंगे। मैं घर से बाहर नहीं निकलती बिना परमेश्वर के समय बिताए। मैं अच्छी नहीं हूं अगर मैं करूं, मुझे अपने अच्छा को हर सुबह ठीक करना होता है। मैं चीजों को ठीक नहीं कर सकती, परमेश्वर करते हैं, और परमेश्वर मुझे मेरे मुंह के बल गिरा देंगे अगर मैं कुछ गलत करूं। आमीन। आज सुबह मैंने परमेश्वर के साथ तीन घंटे बिताए यहाँ आने से पहले। मैंने पहले भी ये उपदेश दिया है, ये मेरा पहला उपदेश नहीं है। क्या मुझे वास्तव में ये करने की जरूरत थी? बिल्कुल, पूरा सौ प्रतिशत। कुछ मुझे परवाह नहीं कि अतीत में मैंने क्या किया। अनुभव होना या अतीत की सफलता मुझे आज की सफलता देगी अगर मैं परमेश्वर का ये कहकर सम्मान न करूं। मुझे आपकी जरूरत है, मैं आपके लिए बेताब हूं। अगर आप दिखाई नहीं देते, हम में से किसी को भी वहां होने की जरूरत नहीं। और आप तो जैसे मुझे बस अपनी नौकरी से नफरत है, वहाँ इतने घृणित लोग हैं। परमेश्वर आपको मुझे यहाँ से निकालना होगा। ओ माफ करना, मुझे लगा आप सेवकाई चाहते हैं। ओह ठीक है, मैंने सोचा जब आपने उस दिन प्रार्थना की थी, आपने कहा परमेश्वर मेरा इस्तेमाल करें, वहां काम करने वाले आप एक अकेले मसीही हैं, बिल्कुल आप वहां कुछ कर सकते हैं।
अगर आप तीस मिनट जल्दी उठे, जाओ कहीं किसी एक कुर्सी पर बैठो और कहो, परमेश्वर मैं उस जगह आज वापस जाऊंगा आपका प्रतिनिधित्व करने और मैं इसे सही करना चाहता हूं और मैं उन्हें थप्पड़ मारना चाहूंगा अगर आप मुझे ऐसा न करने की ताकत नहीं देते। <laughs> मैं आपको ये कोशिश करने के लिए दोहरी चेतावनी देती हूँ, आप दिन परमेश्वर के पास जाना शुरू करें और आप पाएंगे वो कैसे आपके जीवन में काम करते हैं। आ, आप जानते हैं मुझे और मुझे अपने छोटे शोज देखने में दिलचस्पी है और मुझे अपनी फिल्में देखना अच्छा लगता है, लेकिन मैं आपको क्या बताऊंगी, आप जानते हैं ये एक उम्र की बात है। लेकिन मैं नौ बजे सो जाती हूँ और पाँच बजे उठती हूँ। हाँ, आप इसके लिए नहीं उठते हैं। <laughs> खैर ये भी ठीक है, मुझे परवाह नहीं कि आप किस समय पर सोने जाते हैं या आप किस समय पर उठते हैं, और वास्तव में अगर आप सुबह ये नहीं कर सकते तो आपके लंच के टाइम में कीजिए। मेरे पति वहाँ की सड़कों पर घूमते थे जहाँ उन्होंने सालों साल काम किया था। वो एक लंच टेबल पर बैठकर गॉसिप नहीं करते थे, वो वहाँ उन लोगों के साथ गप्पे नहीं लड़ाते थे, वो उस समय प्रार्थना में बिताते थे, परमेश्वर के साथ प्रार्थना, प्रार्थना, प्रार्थना। और प्रार्थना करते ही वो लोगों को परमेश्वर के बारे में बताते थे, वचन के बारे में बताते थे और हमारी सेवकाई के बारे में बताते थे। वो बस उन्हें समझाते, प्रार्थना, प्रार्थना, प्रार्थना। अब हम परिणाम देख रहे हैं कि इतनी प्रार्थनाएं जो हमने उन लोगों को बताई थी आज हो रही हैं। बहुत से लोग प्रार्थना कर रहे हैं, ये एक बहुत अच्छी बात है, ये एक मजे की बात है। हमने तीस तीस चैलेंज किए, ज्यादा समय नहीं हुआ। ओ, और लगभग दो लाख लोगों ने हमारे साथ बाइबल स्टडी के लिए साइन अप किया और ये बहुत ही रोमांचित करने वाली चीज़ थी कि लोगों ने लिखा और कहा ये उनके लिए जीवन बदलने जैसा है। और मैंने उस सुझाव पर काम किया, अधिक मात्रा में न पढ़ें, गुणवत्ता के लिए पढ़ें, और मुझे परवाह नहीं कि आप खुद के लिए क्या करते हैं। इसे देखें कि हमने वचन में क्या पाया है। परमेश्वर को आपसे बात करने का मौका दें। हबक्कूक तीन सत्रह उन्नीस, क्योंकि चाहे अंजीर के वृक्षों में फूल न लगे और न दाखलताओं में फल लगे, जलपाई के वृक्ष से केवल धोखा पाया जाए और खेतों में अन्न न उपजे, भेड़शालाओं में भेड़ बकरियां न रहे और न थानों में गाय बैल हों। ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं, इस तरह की इसे हम समझ सकें। हालांकि मेरी नौकरी <laughs> चली गई और रेफ्रिजरेटर बंद पड़ गया और कार बंद पड़ गई और बच्चे अपने रिपोर्ट कार्ड में दो फेलिंग ग्रेड लेकर आए और टीचर की लेटर घर पर आई कि वो क्लास में अशांति फैलाते थे। हालाँकि पति रात भर रिक्लाइनर पर बैठकर बियर पीता है, जबकि मैं परमेश्वर की सेवा करने की कोशिश कर रही हूँ और ठीक है, लोगों को दोष देना बंद करो। हालाँकि पत्नी आलसी और कुछ नहीं करती है, लेकिन आप जानते हैं जो कुछ भी हो। हालाँकि मैं अपने चेहरे पर पिंपल्स के साथ जागती हूँ, हालाँकि बाद में मेरा वजन दो पाउंड बढ़ गया है। मैं आपसे बात करने की कोशिश कर रही हूँ। अपनी इस जन्मदिन पर मैं इकहत्तर की हो जाऊँगी और आज सुबह मेरे मुँह पर मुहासा था। आपके मुँह पर मुहासा कैसे आ सकता है? मैंने निर्णय लिया कि इससे ऐसे लूँ कि मैं वापस जवान हो रही हूँ। हाँ, मैं फिर से एक टीनेजर हूँ। हालेलुया। वाह। तो हालाँकि मेरी जिंदगी में कुछ काम नहीं कर रहा है, मेरे पास एक मुकदमा नहीं बारह मुकदमे हैं, फिर भी मैं यहोवा में खुशी मनाऊँगा। मैं कहूँगा नहीं, मुझे ऐसा लगता है मैं करूँगा, मैं करूँगा, <laughs> मैं करूँगा। आपके पास मुफ्त इच्छा है और अपने उद्धारकर्ता परमेश्वर के द्वारा अति प्रसन्न रहूँगा। अब आपको वचन उन्नीस को देखना होगा। यहोवा परमेश्वर मेरा बल मूल है, मेरी व्यक्तिगत बहादुरी, मेरी अजय सेना। वो मेरे पाँव को हरिणों के समान बना देता है, वो मुझे मेरे ऊँचे स्थानों पर चलाता है। आइए भी किसी को परमेश्वर की महिमा देनी ही चाहिए। ऊँचे स्थान पर वो स्थान नहीं है जहाँ समस्याएँ नहीं है। वो कहता है कि ऊँचे स्थान है कठिनाइयाँ, कष्ट, जिम्मेदारियाँ। और क्यों वो एक ऊँचा स्थान है? क्योंकि जब आप करते रहना कर सकते हैं, जब आप सही करते रह सकते हैं, जब कुछ भी आपके लिए सही नहीं है, जब आप कुछ कर रहे हैं अपने परमेश्वर के साथ संबंध के बारे में, जो कोई अविश्वासी इनकार नहीं कर सकता और कोई शैतान नरक में इसके विरुद्ध नहीं आ सकता। और यही हमें चाहिए। मैं इसी तरह की स्थिरता हमें चाहिए परमेश्वर के साथ चलने में। और मैं जानती हूँ आप जानते हैं, आप में बहुतों का आज दिल रो रहा है। खैर, ये मुश्किल है। हम मुश्किलों के लिए अभिषिक्त हैं। क्या आपने मुझे सुना? आपको जरूरत नहीं पवित्र आत्मा से भरे होने की। हर चीज आसान है। गलातियों छह सात दस कहता है कि।
अपने मन में बेशुद्ध न हो और छोड़ दो, धोखा न खाओ। परमेश्वर ठट्ठों में नहीं उड़ाया जाता, क्योंकि मनुष्य जो बोता है वही काटेगा। वचन आठ चार, क्योंकि जो अपने शरीर के लिए बोता है नीच व्यवहार वो करता है, जो उसे लगता है वो शरीर के द्वारा विनाश ही कटनी काटेगा, और जो आत्मा के लिए बोता है, देखो आज आप आत्मा के लिए बो रहे हैं, यहाँ सिर्फ कुछ निराले लोग ही छुट्टी लेकर ऐसा कुछ सुनने के लिए जाते हैं। मेरा मतलब है आपको थोड़ा असामान्य होना चाहिए कि एक दिन की छुट्टी लेकर जाएं, कोई आपको बताता है कि आपके कष्ट और <laughs> मुश्किलें अद्भुत हैं। बाइबल ये कहती है कि हम अजनबी और अलौकिक जीव हैं जो यहाँ से गुजर रहे हैं। आइए वचन नौ को देखने वाले हैं। हम भले काम करने में हियाव न छोड़ें, क्योंकि यदि हम ढीले न हों तो ठीक समय पर <laughs> कटनी काटेंगे। और हम यहाँ रुकेंगे। इसके आगे भी कुछ वचन है, फिर से देखते हैं वचन नौ। हम भले काम करने में हियाव न छोड़ें, क्योंकि यदि हम ढीले न हो तो ठीक समय पर कटनी काटेंगे। <laughs> और हम यहाँ रुकेंगे। आओ व्यवस्था विवरण छब्बीस चौदह को भी देखते हैं। उन वस्तुओं में से मैंने शोक के समय नहीं खाया। खैर बस इसको देखें, उन वस्तुओं में से मैंने शोक के समय नहीं खाया। मुझे ये अच्छा लगता है। वो कह रहा है जब मैं मुश्किल में होता हूं, मैं जो परमेश्वर का है उसमें से नहीं लेता और अपने आप पर इस्तेमाल नहीं करता। मैं ये शांत हो जाता। और जब आप दशमांश के बारे में बात करते हैं, खैर मैं इससे थोड़ा आगे जाकर ये कह सकती हूँ, पहले दस प्रतिशत आपकी हर तरह की बढ़ती आपके नहीं है, ये परमेश्वर के। और जब हम जो परमेश्वर का है वो लेते हैं तो हम बहुत सी आशीषों को खो देते हैं जो हमारे लिए उनके पास है। और कुछ लोग कहते हैं खैर दशमांश कानून के तहत कोई नियम नहीं है। खैर आप जानते हैं, मुझे लगता है एक बात जो मैं इसके लिए कह सकती हूँ, यदि दस प्रतिशत दे सकते हैं कानून के तहत, तो हमें क्या करना चाहिए अनुग्रह से? अगर आपने नर्सरी में काम करने के लिए साइन अप किया है और आपको कोई व्यक्तिगत समस्या है तो ये कितना आसान है कि आप वहां दिखाई ना दें। लेकिन देखो जब होता है, जब आपको जाने के लिए दबाव की जरूरत होती है, क्योंकि आप ये किसी परिणाम को पाने के लिए नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आपको परिणाम नहीं मिला, आप कर रहे हैं क्योंकि आप परमेश्वर का बच्चा है और आप परमेश्वर को प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और Yesu भी उन हालातों में ऐसा ही करते। अब कुछ पलों के लिए हम बाइबल को देखते हैं। बाइबल में हमें यूहन्ना पंद्रह में <laughs> सीखने को मिलता है, मसीह में बने रहो, मिलने के लिए नहीं। ना संडे सुबह की दौड़ में 45 मिनट की विजिट मसीह में बने रहने के लिए। ये शब्द बने रहना का मतलब है निवास करना लगातार और रहना, और वो सचमुच कुछ मौलिक वादे करते हैं जो मुझे बनाए रखता है। यदि तुम मुझमें बने रहो और मेरी बातें तुम में बनी रहे तो जो चाहे मांगो और वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। ओ मेरे खुदा, मैं अभी भी इसे पूरी तरह समझ नहीं पाया। अगर मैं खुदा होती तो मैं हमारे जैसे झुंड को बताने से डरती। <laughs> बेशक पूरी बात यह है कि अगर हम सच में रहते हैं तो हम सिर्फ वही चाहेंगे जो परमेश्वर चाहते। तो ये एक तरह का मनोवैज्ञानिक मोड़ भी है। बने रहो। महान महान खुलासा जो कभी मैंने अपने जीवन में पाया हो परमेश्वर के विषय में, कि वो मेरे जीवन के हर पहलू में सम्मिलित होना चाहते हैं। मेरा सोमवार, मेरा मंगलवार, मेरा बुधवार, मेरा गुरुवार, मेरा शुक्रवार, मेरा शनिवार और मेरा रविवार, और फिर रविवार को चर्च के बाद भी वो मेरे जीवन में जुड़े रहना चाहता है। मैं रविवार सुबह 45 मिनट के लिए धार्मिक नहीं बन सकती और फिर शेष हफ्ता भर मैं दुनिया की तरह हूँ, वो जुड़े रहना चाहते हैं। मैं क्या पहनती हूँ, मैं क्या खाती हूँ, मैं किसी के साथ हूँ, मैं क्या करती हूँ अपने पैसों के साथ, ताक झांक करने वाला। मैं आपको प्रोत्साहित करना चाहूंगी कि हमेशा वही करें जो सही हो, क्योंकि वो सही है, इसीलिए वही करें। मैं आज आपको वचन देना चाहूंगी और वचन ही है जिसने मेरी भी जिंदगी पूरी तरह बदल दी थी। और वचन वो चीजें हैं जो आपकी जिंदगी पूरी तरह से बदल सकते हैं।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए बहुत ही कीमती हैं, जितना कि आप जानते हैं। हम आपकी सराहना करते हैं और इस सेविकाई को दुनिया भर में संभव बनाने के लिए हम अपने दोस्तों और सहभागियों को धन्यवाद देते हैं। हम साथ मिलकर भूखों को खाना खिलाते हैं, गरीबों को कपड़े देते हैं और कई देशों में सुसमाचार बांटते हैं। अपना प्रार्थना निवेदन भेजने के लिए कृपया आज ही संपर्क कीजिए। हमारे स्रोतों के बारे में और भी जानिए। Joyce की सभाओं की सूची देखिए। हमारे साथ सहभागी बनने के लिए, क्योंकि हम दुनिया भर में मसीह के प्रेम को बांटते हैं।
इसका खर्च उठाया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।